हेलो, मैं साक्षी तिवारी आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल ग्रेट Online ACADEMY में। यहाँ पर मैं आज बात करने वाली हूँ एक ऐसी वैकेंसी के बारे में जो बैंकिंग सेक्टर से आई है और जिसकी लास्ट डेट अप्रोच कर रही है। मतलब ये वैकेंसी काफी टाइम पहले आ चुकी है, लेकिन अब ये अपनी लास्ट डेट के लिए अप्रोच कर रही है, तो ये उन कैंडिडेट्स के लिए है जो इस फॉर्म को भरना भूल गए हैं या भरना चाहते हैं, या फिर किसी ने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है और उसका पेमेंट कंप्लीट नहीं किया है, इसलिए ये उनके लिए एक लास्ट कॉल है कि आप इस फॉर्म को भरिए और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करिए, क्योंकि अभी और कोई ऐसे बड़ा एग्जाम अभी हो नहीं रहा है बैंकिंग का, तो आप ये जो भी एग्जाम्स आ रहे हैं उनको फिल करिए और अच्छे से एग्जाम्स दीजिए। तो बात करने वाले हैं हम, जो वैकेंसी आई है वो आई है Maharashtra State Cooperative Bank की तरफ से। इन्होंने वैकेंसीज दी है recruitment of trainee officer and trainee clerk in Maharashtra State Cooperative Bank Limited Mumbai. जो वेबसाइट लिंक ओपन की गई है वो की गई है 5 तारीख से की गई है, वहीं हमारे 5 मई तक की गई है और उसके बाद प-, 25 मई तक रहने वाली है। Means last date to make online payment of the application form, मतलब आप इस दिन अपना ऑनलाइन पेमेंट एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे। लास्ट डेट का वेट नहीं करना बिकॉज ऑलरेडी 21 है, you are having only 2-3 days, तो आप 2-3 दिन में जितना भी कर सकते हैं अपना जल्दी फॉर्म भरिए। और जो इसका एग्जाम है वो हमारा होना है फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में होने वाला है। सिंगल एग्जाम है। सबसे अच्छी बात जो है, मतलब इसमें जो ट्रेनी ऑफिसर है उसके लिए रिटन एग्जाम प्लस हमारा इंटरव्यू होगा। ट्रेनी क्लर्क के लिए सिर्फ आपको एक एग्जाम देना है और योर जॉब कंफर्म। उसके बाद हम बात करने वाले हैं ये जो है कि इनका एज क्राइटेरिया क्या है। तो जूनियर ट्रेनी जूनियर ऑफिसर 32 है। ये बहुत बड़ा चेंज है एक, यदि आप देख सकते हो, क्योंकि बैंकिंग में जो ऑफिसर की एज होती है वो 30 होती है और क्लर्क की 28 होती है, लेकिन यहाँ पर इन्होंने एक आपको चांस दिया है कि 32 एज रखी है। और ये जो कैलकुलेशन कर रहे हैं 28/2/1990 के बाद जो भी पैदा हुए हैं, मतलब वो इस फॉर्म को फिल भर कर सकते हैं, जो उसके पहले पैदा हुए हैं वो इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते हैं। सेम यहाँ पर जो ट्रेनी क्लर्क में कैलकुलेशन होगी वो 94 पर कैलकुलेशन होगी आपकी। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि वैकेंसीज कितनी क्या है। वैकेंसीज जो है हमारी ट्रेनी जूनियर ऑफिसर में 29 वैकेंसीज है। और उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा है, graduate in any stream discipline with at least 60% marks, मतलब आपके कम से कम 60% मार्क्स होने चाहिए ग्रेजुएशन में। आफ्टर दैट कैंडिडेट हुआ है पास J I I B C I I B will be preferred. That means वो ऑफिसर के लिए चाह रहे हैं कि आपने जे आई आई बी और सी आई आई बी एग्जाम्स को दिया हुआ हो ऑलरेडी। एक्सपीरियंस जो आपका होना चाहिए up to 2 years in banking field prefer urban DCC bank as an officer. मतलब आपने यदि किसी भी बैंक में काम किया है दो साल के लिए अप टू टू इयर्स, मतलब ये प्रेफर है, आपने नहीं भी किया तो कोई दिक्कत नहीं है, ये प्रेफर्ड लिखा है। एज लिमिट जो आपकी देखो मिनिमम एज भी यहाँ पर 23 कैलकुलेट की है। अदर जो बैंकिंग सेक्टर के एग्जाम होता है वो होता है 21 टू 30, लेकिन यहाँ पर इन्होंने एज कैलकुलेशन भी 23 से स्टार्ट किया है और मैक्सिमम 32 कर लेकर गए। इसका एक बहुत बड़ा रीजन है कि इन्होंने मांगा है JIIB और CIIB, CAIIB मांगा है। उसके बाद इन्होंने बोला है कि आपका यदि एक्सपीरियंस है तो वो भी प्रेफर्ड किया जाएगा, क्योंकि कोई भी बच्चा यदि 21 में ग्रेजुएट होता है तो वो उसके बाद एक साल का एक्सपीरियंस लेगा तो 22, 23, इसलिए ये एज यहाँ पर बढ़ाई गई है। ये लॉजिक देखिए आप कि ये क्या चाह रहे हैं, इसलिए ये एज बढ़ाए हैं और 32 तक लेके गए हैं। अब यहाँ पर दिया जाएगा है कि जब आप ट्रेनिंग कंप्लीट कर रहे हैं तो आपको ट्रेनिंग पीरियड में twenty thousand per month during training period. After successful completion of training period the training junior placed in bankers regular grade और उसको जो 45,000 पर मंथ तक मिलेगा। तो वो भी मैं एक अच्छी चीज मानती हूँ कि मतलब एक सैलरी भी अच्छा है, कोई ऐसे बहुत कम सैलरी नहीं है ऑफिसर पोस्ट के लिए, ये सैलरी बहुत अच्छा है, तो आप इसके लिए बिल्कुल जा सकते हैं और इस फॉर्म को फिल करिए। अब हम बात करते हैं ट्रेनी क्लर्क की। तो ट्रेनी क्लर्क में हम देखते हैं तो 166 वैकेंसीज है। उसके बाद हमारी क्या है, इसकी जो मिनिमम एज है देखो यहाँ पर 21 है क्योंकि कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है। 28 आपकी मैक्सिमम एज मांगी गई है। आपको 15,000 का स्टाइपेंड दिया जाएगा जब तक आप ट्रेनिंग पीरियड में काम कर रहे हैं। जब आप किसी बैंक में मतलब किसी एक ब्रांच में प्लेस हो जाएँगे उसके बाद आपको 30,000 रुपए पर मंथ मिलेंगे। मतलब क्लरिकल ग्रेड के हिसाब से ये अच्छी सैलरी है, कोई बुरी सैलरी नहीं है, आप सरवाइव कर सकते हैं इस सैलरी में। अब इस चीज में इन्होंने एक चीज मांगा है, candidate should have domiciled in state of Maharashtra, means आपको महाराष्ट्र का जो है डोमिसाइल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। You should be citizen of Maharashtra, मतलब जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनता है अपना वो आपके पास महाराष्ट्र का होना चाहिए, तभी आपको फॉर्म भरने या एग्जाम देने या पोस्टिंग मिलेगी, क्योंकि आपको ये एग्जाम मतलब यहाँ पर सबमिट करना है। महाराष्ट्र स्टेट इज मैंडेटरी, इसमें कंपलसरी लिखा गया है। हम एग्जाम पैटर्न की यदि बात करते हैं तो एग्जाम पैटर्न इसका सिंगल एग्जाम है। जो हमारा ये है ट्रेनिंग ऑफिसर है उसके लिए मांगा गया है professional knowledge, QuantitativeAptitude, English, GA. Second जो हम बात करते हैं अपना क्लरिकल के लिए, तो ये सेम जो हमारा आरआरबी क्लर्क और पीओ का पेपर आता है कि reasoning and computer 40 questions of 80 marks, then English, quantitative aptitude and reasoning and computer, और आपका ये साथ में जीए मांगा गया है। ये सारी चीजें आपकी मांगी गई हैं, तो कोई बहुत सिलेबस भी वैसा अलग से नहीं है, सिलेबस भी सबके जैसा ही है। तो ये फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट 25 है, 5 मई से ये चालू हुआ है। ये मैंने सिर्फ इसलिए डाला है क्योंकि लास्ट डेट अप्रोच कर रही है और बहुत सारे लोग फॉर्म भरना भूल जाते हैं। Thank you very much.